दोस्तों नमस्कार, स्वागत है। गुजरात विधानसभा चुनाव में बीजेपी को कड़ी टक्कर देती दिख रही है आम आदमी पार्टी। सर्वे में बड़ा खुलासा, दिल्ली और पंजाब में सरकार बनाने के बाद आम आदमी पार्टी की सियासी ख्वाहिश कुछ अन्य राज्यों में अपनी मौजूदगी दर्ज कराने की है। इस साल मार्च में पंजाब में मिली प्रचंड जीत के बाद से ही आम आदमी पार्टी के राष्ट्रीय संयोजक अरविंद केजरीवाल लगातार हिमाचल और गुजरात का चुनावी दौरा कर रहे हैं। विशेषकर गुजरात में उन्होंने ज़्यादा फोकस किया है। गौरतलब है, गुजरात में चुनावी लड़ाई अभी तक बीजेपी और कांग्रेस के बीच ही होती रही है। एक सौ बयासी सीटों वाली गुजरात की विधानसभा में मुश्किल से पाँच छः सीटों को छोड़कर बाकी सभी सीटें इन्हीं दो राजनीतिक दलों की झोली में जाती रही हैं। आम आदमी पार्टी ने साल 2017 में भी गुजरात का विधानसभा चुनाव लड़ा था। हालाँकि तब पार्टी ने सिर्फ 30 सीटों पर ही उम्मीदवार उतारे थे। वहीं सर्वे में बड़ा खुलासा हुआ है, इस बार बीजेपी को काफ़ी मुश्किलों का सामना करना पड़ सकता है, खासकर आम आदमी पार्टी की वजह से, क्योंकि आम आदमी पार्टी ज़्यादातर शहरी इलाकों में फोकस कर रही है, जिनमें बीजेपी का वर्चस्व है, बीजेपी का वोटर है और सीएम केजरीवाल उन्हीं वोटों में सेंध लगाने की तैयारी में है, जिसके चलते वह हर हफ्ते में दो बार कम से कम गुजरात का दौरा करते हैं। उदाहरण के तौर पर शहरी इलाकों में जैसे सूरत आदि में आम आदमी पार्टी संगठन जोर शोर से चुनाव प्रचार कर रहा है। पिछले साल हुए स्थानीय निकाय के चुनाव में सूरत नगर निगम की 120 में से 27 सीटों पर आम आदमी पार्टी ने जीत दर्ज की थी और उसी के चलते इस बार आम आदमी पार्टी को पूरी उम्मीद है कि वह गुजरात में अच्छा प्रदर्शन कर सकती है और जिससे बीजेपी की मुश्किलें बढ़ना लगभग तय माना जा रहा है। दोस्तों ये बड़ी खबर निकल के आई, ब्रेकिंग न्यूज़। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। आप सभी का वीडियो देख।